वहीं लोकसभा चुनाव के लिए BJP ने तैयारी तेज कर दी है। हर सीट पर भारतीय जनता पार्टी ने खास रणनीति तैयार की है। Chhindwara सीट पर भी BJP ने congress को उखाड़ने के लिए चक्रव्यूह तैयार कर लिया है। Chhindwara सीट पर BJP के प्लान को लेकर लोकसभा चुनाव के सह प्रभारी सतीश उपाध्याय ने बताया है कि BJP के कार्यकर्ता एकजुट होकर मेहनत कर रहे हैं। BJP जनवरी में ही सभी लोकसभा सीटों पर चुनाव कार्यालय खोल चुकी है। बूथ लेवल पर मैपिंग की जा रही है और कमजोर सीटों पर आकलन किया जाएगा। उन्होंने सभी 29 सीटों पर BJP की जीत का दावा किया है।
29 में से 28 सीट भारतीय जनता पार्टी ने बहुमत के हिसाब से जीती थी और इस बार का लक्ष्य हमारा 100% 29 सीटों का है और उसमें भी हम हर लोकसभा का जो अपने मतदान का प्रतिशत है, 10% मतदान जो जीत का है, उसको निश्चित रूप से हर बूथ पर हम बढ़ाने का प्रयास हमारी अपेक्षा।
और हमारे सहयोगी आकाश द्विवेदी लगातार जुड़े हुए हैं। आकाश, सबसे ज्यादा दिलचस्प मुकाबला Chhindwara में हो गया है, नकुलनाथ वर्सेस विवेक बंटी साहू। तो BJP ने एक तरह से नाक का सवाल बना लिया है Chhindwara को और पूरी जीत तोड़ मेहनत इस वक्त Chhindwara पर चल रही है, क्योंकि वही सीट है जो अभी तक हाथ नहीं आई है।
नाक का सवाल हो भी क्यों ना, क्योंकि ये ऐसी जगह है, Chhindwara कमलनाथ और congress पार्टी का गढ़ कहा जाता है और ये सीट जीतना BJP के लिए मामूली बात नहीं है, सिर्फ दावे करने वाली बात नहीं है, क्योंकि विधानसभा चुनाव के नतीजे भारतीय जनता पार्टी के सामने हैं। यहां से लगभग सभी विधानसभा सीटों पर congress पार्टी ने जीत हासिल की। विवेक साहू बंटी विधानसभा का चुनाव लड़े और हारे। अब लोकसभा चुनाव में congress पार्टी ने जिस तरीके से नकुलनाथ को टिकट दिया, उनके सामने फिर से विवेक साहू बंटी को उतारा गया है। अब बात यह है कि क्या मोदी की लहर जिस तरीके से विधानसभा चुनाव में मध्य प्रदेश में देखने को मिली, लोकसभा चुनाव में Chhindwara सीट पर कितना असर डालती है, क्योंकि 28 सीटों पर तो भारतीय जनता पार्टी पहले से ही काबिज है। अभी हाल में BJP ने जरूर congress के कुनबे को Chhindwara से भी तोड़ने की कोशिश की, प्रदेश के अन्य जिलों से भी तोड़ने की कोशिश की। ऐसे में जो नेता, जो पूर्व विधायक Chhindwara से या कमलनाथ के करीबी रहे हैं, वो भारतीय जनता पार्टी का दामन थामा है उन्होंने, तो उनके आने से कितने वोटर्स उनके साथ जुड़ते हैं, इसके साथ ही BJP का बूथ मैनेजमेंट Chhindwara में कितना काम आता है और जनता को कितना मोटिवेट कर पाती है, क्योंकि विधानसभा चुनाव में मैंने Chhindwara में ग्राउंड रिपोर्टिंग भी की है और जो BJP दावे कर रही है वो उन दावों को हकीकत में बदला इतना आसान नहीं जितना आसान समझा जा रहा है, क्योंकि पिछले दो लोकसभा चुनाव के नतीजों को अगर हम देखें और इसके पहले की भी हम बात करें तो पहले कमलनाथ यहां से सांसद रहे, इसके बाद उनके बेटे नकुलनाथ, तो नाथ परिवार के एक तरीके से आधिपत्य देखा गया और Chhindwara को कमलनाथ विकास के मॉडल के तौर पर प्रस्तुत करते हैं। जब मध्य प्रदेश में कभी कमलनाथ की सरकार 2018 में हुआ करती तो उस वक्त भी, और Chhindwara की जनता को भारतीय जनता पार्टी कैसे अपनी तरफ मोटिवेट करती है, अपने पक्ष में लेकर आती है, क्या रणनीति आने वाले 1-2 महीने के भीतर या चुनाव के पहले congress पार्टी BJP तैयार करती है इससे congress को तोड़ा जा सके, ये देखना सबसे महत्वपूर्ण होगा। हालांकि जिस तरीके से सह प्रभारी ये कह रहे हैं कि जनवरी से ही congress को तोड़ने के लिए, हराने के लिए BJP ने वहां पर रणनीति बनानी शुरू कर दी है, उस रणनीति का कितना इंपैक्ट दिखता है, खासतौर पर जो हर बूथ पर 370 वोट बढ़ाना, 10% वोट शेयर बढ़ाना और बूथ मैनेजमेंट जिसके लिए भारतीय जनता पार्टी जानी जाती है, वो कितना कारगर साबित होता है इस सीट पर, क्योंकि यही सीट BJP के लिए सबसे बड़ी चुनौती मानी जाती रही है।
जी ठीक है आकाश, बहुत शुक्रिया इस खबर पर जानकारी के लिए। आप रहिएगा हमारे साथ और कुछ खबरों पर आपसे बातचीत करेंगे। तो Chhindwara में भारतीय जनता पार्टी ने पूरी तैयारी कर ली है। यहां से हम देख रहे हैं कि भारी संख्या में कार्यकर्ता BJP ज्वाइन कर रहे हैं और दूसरा जो कमलनाथ का एपिसोड हुआ है, क्या उसका असर दिखेगा लोकसभा चुनावों में, वो भी देखना महत्वपूर्ण होगा।